Hello friends, welcome to Aavina knitting. आज देखिए मल्टी कलर में एक ही वाला पैटर्न बनाएंगे हम। और देखिए बहुत ही प्यारा और आसान सा बुनाई का डिज़ाइन है। ये देखिए ये इसका राइट साइड है, ये देखिए ये इसका रॉन्ग साइड है। दोनों तरफ से ये डिज़ाइन बहुत ही प्यारा लगता है। देखिए तो यहाँ पर देखिए इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमने यहाँ पर जो यार्न लिया है वो देखिए फोर प्लाई बेबी यार्न लिया है। और इसको बनाने के लिए देखिए आपको ए वन नंबर में फंदे लेने हैं, यानी कि दो दो के हिसाब से दो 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 इस तरह से आपको फंदे लेने हैं। और ये देखिए ये डिज़ाइन हमारा सिर्फ दो सिलाई का है और दो सिलाई में कंप्लीट हो जाएगा। डिज़ाइन हमारा राइट साइड से शुरू होगा और इसके लिए जो हम यहाँ पर नीडल लेंगे वो टेन नंबर की नीडल लेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और डिज़ाइन को बनाना सीखते हैं। तो यहाँ पर देखिए ध्यान से देखिएगा डिज़ाइन की पहली सिलाई। देखिए हम इस यहाँ यहीं पर इसी पर मैं आपको इसी पैटर्न पे आपको डिज़ाइन बनाना बताऊंगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने पहले ये बेस कलर लगाया, फिर ये सेकंड कलर, फिर बेस कलर, फिर ये थर्ड कलर। तो अब हम यहाँ पर देखिए थर्ड कलर से अपना पैटर्न बनाएंगे। तो देखिए एक फंदा हम स्टिच का बुन लेंगे। ये देखिए आप ध्यान से देखें, यहाँ दो फंदों के बाद यहाँ पर देखिए नीडल को निकालते हुए एक लूप बनाएंगे इस तरह से। और देखिए धागे को ऐसे नीडल पर लेंगे और सामने से यहाँ दो फंदों का एक कर देंगे। ये देखिए यानी कि दो फंदों में से हमारे तीन फंदे बन गए। ये देखिए अब देखिए एक फंदा बुन लेंगे। अब धागा आगे लाएंगे और देखिए जाली बनाते हुए हम दो फंदे बुनेंगे। देखिए अब ये जो हमने जाली बनाई थी, ये देखिए इस फंदे को हम इस पर से इन दो फंदों पर से देखिए ऐसे उतार देंगे। फिर से देखिए जाली बनाएंगे और दो फंदे बुनेंगे। ये देखिए और ये वाला जो हमने जाली बनाई थी इस फंदे को हम इस पर से इन दो फंदों पर से उतार देंगे। फिर से यही डिज़ाइन रिपीट करेंगे। देखिए जाली बनाएंगे, दो फंदे बुनेंगे और ये दो ये जाली वाला फंदा इन दो फंदों पर से उतार देंगे। तो पूरी सिलाई में हम यही डिज़ाइन रिपीट करेंगे। ये देखिए जाली बनाएंगे, दो फंदे बुनेंगे और जाली वाले फंदे को देखिए हम इस पर से इन दो फंदों पर से उतार देंगे ऐसे। तो पूरी सिलाई ऐसे ही कंप्लीट कर लेंगे।
देखिए जाली बनाएंगे, दो फंदे बुनेंगे और ये फंदा हम इस पर से उतार देंगे। फिर से जाली बनाएंगे, दो फंदे बुनेंगे, ये फंदा इस पर से उतार देंगे। तो पूरी सिलाई में हमें यही दो फंदे का देखिए डिज़ाइन रिपीट करना है। ये देखिए लास्ट का फंदा एक सीधा बुन लेंगे। तो देखिए सिलाई कंप्लीट हो गई। उल्टी सिलाई पूरी उल्टी बुनकर कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर पूरी सिलाई को हम उल्टा बुन लेंगे। सिर्फ एक सिलाई में ही हमारा ये पैटर्न बनेगा। एक सिलाई हमारी ये उल्टी वाली सिंपल बुनी जाएगी। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से हमारा पैटर्न बन जाएगा। अब फिर से हम कलर को यहाँ से चेंज करते हुए फिर से इसी डिज़ाइन को रिपीट करेंगे। ये देखिए तो यहाँ पर इस तरह से जब हम बार बार यही दो सिलाई रिपीट करेंगे तो हमारा पैटर्न देखिए कुछ इस तरह से बनकर आएगा। बहुत ही प्यारा सा और आसान सा पैटर्न है। आप इसे kids sweater में भी ट्राई कर सकते हैं, gents sweater में, लेडीज़ स्वेटर में, बच्चों की कैप में भी डाल सकते हैं। आप इसको मोज़ों में डाल सकते हैं या बच्चों की पजामी में डाल सकते हैं। बहुत ही प्यारा लगेगा और आप इसे बचे हुए ऊन से बना सकते हैं। आप इसे दो कलर में भी बना सकते हैं, एक कलर में भी बना सकते हैं, आपकी मर्ज़ी है, जैसे भी आपको पसंद आता है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें, कमेंट्स करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए thank you.